हेलो गाईज आज हम बर्डे में जा रहे हैं मेरे भांजे के चलिए आपको चलते हैं ठंड बहुत है मगर मुझे जाना है कंपल सरी है इसलिए मेरा बड़ा बेटा छोड़ने जा रहा है मुझे बस चैन पे अब हम बस्टैन जा रहे हैं वह कार पार्किंग नहीं इसलिए हमने कार या साइट में खड़ करके हम बस्टैन के तरफ जा रहे हैं फिर हम बस जून देंगे तिरह हम बस में बैट जाएंगे देखो या सामने मैट कृष्टेसन है साइट में बस्टैन है अब हम बस्टैन के तरफ बस खून रहे हैं कहां खड़ी है हमारी बस अब हम बस में बैट चुके हैं बस चल दी है बस हमारी काफी स्पीट पर चल रही है अब ये आप देख रहे होंगे जहां पानी पानी ये बहराज है यहां हम देख रहे हैं इंज्वाइ कर रहे हैं और चलते चले जा रही हैं यह मेरी बड़ी बेटी है यह मेरे ब्लॉग बनाने में मेरी हेल्प करती है हम चाह रहे हैं इंज्वाइ कर रहे हैं आप भी हमारे साथ इंज्वाइब करिए बैटे मटे मैं बस में काफी बोल हो रही थी फिर मैंने यूटूब के काफी सारी अपने रील्स बनाई है जो मेरे यूटूब चैनल पर आप जाकर देख सकते हैं अब हम बस्टेन पहुंच चुके हैं अब देखिए हम आगे घर पे मिलते हैं अब हम अलग अलग बच्चों के साथ वीडियो बना रहे हैं अब सुबह उठके हमने ब्रेकफास्ट किया है पकोड़ी का आप भी देखिए चाई और पकोड़ी यह हमारा गाओं है गोट है यहां देखिए काउ भी है इनके छोटे छोटे क्यूट क्यूट से बेबी है यह देखिए आप यह हमारा गाउं है काफी सुंदर है अट्रेक्ट है अच्छा लगता है आककर काफी इंज्वाइ करने को मिलता है यह देखिए गौट अपना खाना खा रही है काउ भी खड़ी है देखिए गौट को देखिए आप यह देखिए दूसरी गौट इसके चोटे चोटे बेबी है जो बहुत मस्ती करते फिरते रहते हैं काफी क्यूट है यह देखिए आप यह देखिए दोनों एक साथ काफी उचलते रहते हैं घूम रहे हैं यह मेरी दूसरी बहु है जिनकी फर्स्ट बेटी यह है जिसके साथ मैंने रील बना रही हूँ यह भी काफी क्यूट है और आगे फिर चलते देखिए आप इनकी छोटी बेहन यह बेटी है यह भी इसके साथ मैंने काफी रील बनाई है यह देखिए यह भी काफी क्यूट है यह मेरी दूसरी बहु है जिसके साथ ही मैंने रील बनाई है यह देख लीजिए आप गर में बैठके हमने रील कहीं इंज्वाई किया है यह खाली थे इसलिए हमने रील ही बना ली है जिनके बेटे का बर्ड है यह वो बहू है मेरी कि देखिए आप इनका बेटा है काफी रो रहा है क्योंकि वो फर्स्ट बर्ड है उसका वो थोड़ा भीड को देखके वो हो रहा है confused यह मैं उसे खिला रही हूं किसी तरह चुप कर रही हूं कि चुप हो जाए बेटा आप देखे गैस्ट हैं महां बैटे हैं सब enjoy कर रहे हैं यह सब मेरी बहुए हैं कुछ बेटियां हैं कुछ बहुए हैं रिष्टेदार हैं गैस्ट जिने कहते हैं यह देख लीजी आप सब काफी खुश हैं सबको बहुत अच्छा लग रहा है हूं अब इसके बाद बरड़े इस्टार्ट हो गया है ड्यकुरेशन काफी अच्छा किया है मेरी बीटी नहीं किया है यह देखिए केक है काफी यम्मी है को यह काफी फोटो योट विश्वाई है रहे हैं बरड़े चल ये इनके पापा है ये देखिजी आप ये सारी मेरी फैम्ली बाले हैं मर बच्चा वह अभी तो रूई रहा है यूड को देखके थोड़ा नर्वा सो रहा है निकलेगा निवो कि जो 24 ले सबेते निकलेगा पती का निवो कि यथी फैसे अड करेंवेर धाले लंगी कोिशी आड़ा भड़ा है बंगा कवा है मेरे अ, भी एवोगा सब पिर्पा शेंगा मुल्पावन को बचार संब ये बच्वाल कुझा मिंध्चा उरती प सकती कर दो कि नहीं आपर जा जाब बसा घग्जा Bढद अर्षेश इस अदूंद अ नहीं अने बहुश्वा आपार दे आहुश्या से अची देटी, ताली निया प्लेट बीटे लिए बीड़ा है जो मनावाल आण घृदाल हमारे यहाँ पर खाना बन रहा है यह है दाल मखनी यह देखिए दाल मखनी कितनी यमी है ऐसे करके राद भर बनता है दाल मखनी तब बनके आती है यह मेरी बेटी है जो बना रही है वो हमारे शेफ साहब है जिन्होंने स्टार्ट किया है अब आगे देखिए आगे हम दूसरा दिखाते हैं और क्या डिश बन रही है देखते रही है आप चलिए अब हम आपको नेक्स बिखाते हैं नेक्स में क्या बना है के देखिए यह कड़ी है हमारे यहां की कड़ी जिसमें हमने पकोड़े हैं वह अब आप को दिखने त्यार हो रहा धो हरे हैं कि जिए यह कड़ी त्यार हो रही है हाँ जी अब देखिए गैस्ट खाना खा रहे हैं ये देखिए सब गैस्ट को हम ऐसे करके खाना खिला जाता है हमारी हाँ ये सब गैस्ट को सर्फ खुदी किया जाता है खाना खुदी खाया जाता है अब ये मेरा चोटा बेटा खाना सर्फ कर रहा है ये देखिए आप सब को खाना किला रहा है सबसे पूछ रहा है और चाहिए और फिर दे रहा है ये मैं भी खा रही हूं मुझे भी दे रहा है ये फिर हमने सब ने खाना खाया काफी यम्मीता खाना अब ये अगले बॉर्णिंग का खाना ये बच्चे खाना खा रहे हैं हमारे हां के फिर देखिए अब हम घर के लिए निकल चुके हैं प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब अब मेरी नेक्स्ट वीडियो का वेट करिए मेरे चाइनल पर बने रहे हैं गुल्बाइ